हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। और बच्चों यहाँ पर फिजिक्स का सेट बी है और इसका ऑब्जेक्टिव ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है जो कि आप आज से लगभग 10 साल पहले तक का यदि आप ढूंढ लो, एमपी बोर्ड में ऐसा कभी क्वेश्चन ही नहीं आया है। ऐसे क्वेश्चन दिए जा रहे हैं। मतलब एमपी बोर्ड में भी जो बैठे हैं ना, अब आप लोगों से ये आजमा रहे हैं कि आप कितना हद तक मेहनत कर रहे हो, कितना ढूंढ रहे हो। तो क्यों ना भैया ऐसे क्वेश्चन भी पढ़ लेना आप लोग, क्योंकि इस बार एमपी बोर्ड सतर्क कर रहा है कि जो हल्के में ले रहा है, हल्के में जो पढ़ाई कर रहा है ना, उसको तो तापना ज़रूरी है। चलिए कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग तो पढ़ने वाले छात्र हो, तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। पहला क्वेश्चन देखते हैं। परावैद्युत पदार्थ जो होता है ध्रुवीय और अध्रुवीय दोनों प्रकार से होता है, ठीक है। आगे देखो बच्चों, जब अनुनाद की बात आती है या तो एलसी या तो एलसीआर, इसलिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जब अनुनाद की बात आती है तो एलसीआई तो एलसीआर होता है। अब जैसे किसी दर्पण को दो टुकड़े कर दिया जाए तो मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र बदलेगा नहीं, क्योंकि दर्पण भी एक कहीं ना कहीं गोले का भाग है, तो उसका और छोटा सा भाग करेंगे तो केंद्र तो वही होगा, मुख्य फोकस भी वही होगा, ठीक है। तो आपका केबल और केबल क्या बदल जाएगी, ध्रुव बदल जाएगी, तो ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलो आगे देखिए बच्चों, प्रकाश विद्युत धारा के मान में जो परिवर्तन होगा वो तीव्रता पर निर्भर करती है। आपतित प्रकाश की तीव्रता जितनी ज़्यादा होती है, धारा का मान उतना अधिक, मतलब इलेक्ट्रॉन उतना अधिक होता है। और नाभिक का जो घनत्व होता है वो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, ध्यान रखना, द्रव्यमान संख्या पर निर्भर नहीं करता। नाभिक का घनत्व सभी नाभिकों के लिए समान होता है, इतना ध्यान रखना, ठीक है बच्चों। आगे देखिए, अब यदि बात की जाए कि पी क्षेत्र से एन क्षेत्र की ओर विसरित होना, होल जो है क्यों, क्योंकि भाई साहब सांद्रता में परिवर्तन रहता है, ठीक है। अधिक कम सांद्रता के कारण होल जो है पी से एन की ओर चलते हैं, और जब बराबर होता है तो उदासीन हो जाता है, वहीं पे अपक्षय परत का निर्माण हो जाता है। एक समान आवेशित समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र दूरी पर निर्भर नहीं करता। जब आप समतल चादर के कारण तीव्रता निकालोगे तो कहीं ना कहीं आर का मान निर्भर नहीं करता। प्रति एकांक क्षेत्रफल में विद्युत धारा को धारा घनत्व तो कहते हैं। आगे देखिए, कोई क्षेत्र का कोई उद्गम या अधिगम नहीं होता, इसको थोड़ा सा आप लोग बताना, ठीक है। मतलब किस क्षेत्र का कोई उद्गम या अधिगम नहीं होता, आप लोग बताना बच्चों। केमिस्ट्री में जैसे एक क्वेश्चन मैंने डाउट में रखा था कि जो आपका आईयूपीएसी आधार पर किसी भी सेल का विद्युत वाहक बल का मान धनात्मक लगभग लगभग तय रहता है, लेकिन क्लियरली मैं इसलिए मेंशन कर देता हूँ क्योंकि कभी-कभी क्या होता है बच्चों, हम भी एक टीचर हैं लेकिन कुछ चीज़ें डाउट में रहती है, तो यदि डाउट में है तो वो पॉजिटिव होता है। कई बच्चों ने, एक बच्चे ने तो बढ़िया स्क्रीनशॉट लेकर भेजा बुक का, बहुत बहुत धन्यवाद, है ना, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि हम ढूंढ नहीं पाते हैं या कि मान लीजिए भूल जाता है, तो ऐसे ही इस क्वेश्चन को भी आप लोगों के लिए मेंशन करता हूँ। बाकी आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है बच्चों। बाकी तो सबको पता है यार, व्हाट्सअप नंबर हर बच्चा जानता है, भेज देना यदि कहीं पे मिलेगा। परिवर्तन चुंबकीय क्षेत्र, यदि परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र है तो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है और परिवर्तनशील विद्युत क्षेत्र से विस्थापन धारा उत्पन्न होती है, ठीक है, विस्थापन धारा उत्पन्न होती है, ध्यान रखना। परमाणु का रदरफोर्ड मॉडल कक्षीय इलेक्ट्रॉनों के किसके कारण अस्थायी होता है? ये गोलाकार जो चक्रण करता है ना, इसके कारण अस्थायी होता है, ठीक है, याद रखिए, वर्तुका, वर्तुलाकार जिसे बोलते हैं, चक्रण के कारण, इसलिए वहां से विकिरण उत्सर्जित होती रहती है। कई उत्तर आपको मिल जाएंगे। धारा की जो सुग्राहिता होती है और वोल्टता की सुग्राहिता, देखो पंच संयोजी जो होता है वो एन टाइप बनाता है और त्रिसंयोजी आपका पी टाइप बनाता है। धारा की सुग्राहिता बताना बच्चों, ठीक है, और वोल्टता की सुग्राहिता तो क्रम से ही है। धारा की सुग्राहिता आपका ये ई नंबर हो जाएगा और वोल्टता की सुग्राहिता आपका ये हो जाएगा, ठीक। अब दो बच रहे हैं, जब कला में बदलाव ना हो, समान कला में हो, तब ये आई बराबर फोर आई नॉट परिवर्ती कलांतर के लिए ये आपका निकल कर आता है, ठीक बच्चों। चलिए अब जो अच्छे तरीके से पढ़ता है उसी से क्लियर हो पाएगा, यदि मजाक में जो पढ़ाई कर रहा है बिल्कुल खत्म। किसी बिंदु पर बिंदु आवेश कारण विद्युत विभव, विभव का सूत्र क्या होता है, one upon four pi epsilon naught K, फिर क्यू अपान आर, सीधा Q upon R, R square मत करना। अब देखो बच्चों, यदि मैं कह दूं कि कोणीय साइज बराबर होता लेकिन आवर्धन कैसे प्राप्त करोगे जबकि कोणीय साइज, अरे भाई जो आवर्धन होता है वो डी अपान एफ के बराबर होता है, फोकस दूरी कम होती है इसलिए आवर्धन हम निकाल सकते हैं, क्योंकि कोणीय साइज पर डिपेंड ही नहीं करता है, ये तो डिपेंड करता है वस्तु की दूरी पर, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, फोकस दूरी, फोकस दूरी कम होती है इसलिए आवर्धन निकाल सकते हैं अपन। आगे देखिए, तरंगों से संबंधित कौन सी परिघटना अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ क्या होता है बच्चों, ये जो होता है तरंग संचरण के दिशा के लंबवत कंपन करता है और ये तरंग संचरण के अनुदिश कंपन करता है, इतना ध्यान रखना, तरंग संचरण की दिशा के लंबवत और जबकि ये अनुदिश कंपन करता है। किसी फोटान की ऊर्जा ई बराबर एच न्यू होता है, जहां एच प्लांक नियतांक, न्यू क्या है, आवृत्ति है। प्रतीकों का नाम भी निकालना है ना, ई क्या है, ऊर्जा है, एच प्लांक नियतांक, न्यू आवृत्ति है। एन प्रकार के अर्धचालकों में अशुद्धि के कारण अतिरिक्त ऊर्जा स्तर ऊर्जा बैंड संरचना में कहाँ स्थित होता है? चालन बैंड के निचले स्तर पर, ठीक है, चालन बैंड के तली के पास, लिख लेना। बहुत डीप में ऐसे क्वेश्चन कभी नहीं पूछे गए, कभी नहीं पूछा गया एमपी बोर्ड में। आज से आप 2013 में मैंने एग्जाम दिया था, तब से अब तक में, ठीक है, मैंने पूरा एनालिसिस किया बच्चों, लगातार पढ़ाता हूँ, लेकिन ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता था। अब देखो, किसी आवेश पर, किसी निकाय पर कोई आवेश नहीं है, तब उस पर विद्युत क्षेत्र शून्य होगा, सही है। जब आवेश ही नहीं है तो आवेश पर विद्युत क्षेत्र शून्य होगा ही, ठीक है। आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है तो सत्य है। विद्युत क्षेत्र की दिशा जिधर विभव कम होता है उधर होती है, ह्रास होता है, सही है। किसी माध्यम में प्रकाश का वेग माध्यम के वैद्युत और चुंबकीय गुणों पर निर्भर करती है, नहीं यार, कोई मतलब का नहीं है। आवेश उदासीन है यहाँ पर, माध्यम जो प्रकाश का वेग होता है प्रकाश उदासीन है, इसलिए कोई प्रभाव नहीं पड़ता। किसी चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन बाहर विद्युत क्षेत्र से प्रभाव से त्वरित गति करेगा, भाई बिल्कुल क्या करेगा, बाहर से हम विद्युत क्षेत्र लगाएंगे तो इलेक्ट्रॉन में कहीं ना कहीं कंपन और इलेक्ट्रॉन गति करेगा। लेंस के प्रकाश केंद्र से गुजरने वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। लेंस के प्रकाश केंद्र से गुजरने वाली किरण अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। तो ये भी आपका असत्य हो जाएगा, क्योंकि जरूरी नहीं है कि प्रकाशिक केंद्र से जाए और मुख्य अक्ष के समांतर हो जाए, ये कंडीशन जरूरी नहीं है, ठीक है। तो लगभग लगभग सारे प्रश्न हो गए। एक प्रश्न जो है आपको होमवर्क में दिया है। बाकी बच्चों आप लोग ये देखिए कि हमने जो पढ़ाया है इसमें क्वेश्चन आया है कि नहीं, न्यूमेरिकल छोड़कर बताओ, सारे टॉपिक आपको कराए गए हैं। देखो भाई इसमें ज़रूरी नहीं, इसको आप ना पढ़ोगे, ये बढ़िया है। मैक्सवेल एम्पियर नियम को समझाइए, ठीक, ये आपका मान लीजिए, देखो ऐसे क्वेश्चन आ गए हैं। क्वेश्चन करना पड़ेगा भाई साहब, मेहनत करना पड़ेगा, नहीं तो फिर ख़त्म कहानी। विवर्तन किसे कहते हैं? एक झिल्ली विवर्तन पैटर्न में उच्चिष्ट मान कब होगा? ये लो, ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे ना तो फिर एमपी बोर्ड वाले बच्चे ध्यान रखना। रेडियो एक्टिवता किसे कहते हैं? क्षय कितने प्रकार का होता है?
संधारित्रों का श्रेणी क्रम संयोजन, नीचे तो ठीक ही है, छोटे छोटे क्वेश्चन है। ट्रांसफार्मर हो गया, एलसीआर परिपथ, दिष्टकारी किसे कहते हैं, पीएन संधि डायोड, किरचॉफ का नियम, लॉरेंज बल। नीचे तो छोटे छोटे प्रश्न, बढ़िया क्वेश्चन है। ये लो, ऐसे प्रश्न आ रहे हैं, समझ रहे हो ना, तो ध्यान रखना बच्चों, तैयार कर लेना, मेहनत कर लो अभी, नहीं तो फिर रोना पड़ेगा। ठीक है, कोई बात नहीं, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, इसका जो पेपर है टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। ऐसे बच्चे जो अदर स्टेट से होंगे या प्राइवेट स्कूल से जो हैं तो टेलीग्राम में ज्वाइन कर देता हूं, तो ये क्वेश्चन वगैरह तैयार करते चलें। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।